तो welcome back to my kitchen blog, kitchen रसोई में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आप यहाँ आज देखेंगे कि हमने गोभी की एक नई रेसिपी लेके आए हैं और बहुत ही स्वादिष्ट और जायकेदार है। आप अपने किचन में इसको ज़रूर ट्राई कीजिए। जो बच्चे गोभी नहीं खाते हो वो भी खाएंगे मांग मांग के। चलो तो फिर शुरू करते हैं। इससे पहले जो हमारे चैनल पर नए हो या नए आए हों तो वो हमारे चैनल को subscribe कर ले, like करें। वैसे तो हमारे चैनल पे अभी कोई आ ही नहीं रहा है, तो हम स्वागत किसका करें, अपने आप का ही कर लेते हैं। चलो ठीक है, आ जाओ भाई, नए नए चैनल बनाया है तो कोई कोई नया नया आ जाओ। तो ठीक है, हम शुरू करते हैं यहाँ पर गोभी की सब्ज़ी बनाना की कैसे करते हैं। यहाँ पर कढ़ाई गर्म हो रही है और इसमें हमने राई जीरे का तड़का डाल दिया है, आप भी डाल लेना। यहाँ पर दो प्याज और जितना भी आप तीखा खाते हो हरी मिर्ची ले लेना। इनको कूट पीस के मिक्सर में कूट सक मिक्सर में पीस सकते हो तो मिक्सर में पीस लेना और हाथ से कूट सकते हो तो हाथ से कूट लो। और इसको हमने गरम गरम तेल में अच्छा फ्राई करना शुरू कर दिया है। फ्राई होने देते हैं अच्छे इसको, तब तक हम सूखे मसाले ऐड करने की तैयारी कर लेते हैं। जैसे कि एक चम्मच हरी मिर्ची तो हमने डाल ही दी है। हम लेते हैं यहाँ पर धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर और मिर्च पाउडर। इनको हमने एक ही प्लेट में इकट्ठा करके रख लिया है। और जो हमारा पेस्ट देखते हैं, देख रहे होंगे आप कि यहाँ पर ये फ्राई हो रहा है। इसमें टाइम लगेगा और आपको आराम आराम से ही भुनना है, तेज़ फ्लेम पे नहीं भुनना है, नहीं तो ये जल जाएगा और फिर इसका स्वाद और जायका ख़राब हो जाएगा। नहीं फिर आप बोलोगे कि सब्ज़ी अच्छी नहीं बनी हमारी। तो देख सकते हैं कि यहाँ पर मेरा मसाला भुन चुका है, देख लीजिए अच्छे से देखिए। फिर मैंने यहाँ पर टमाटर भी ऐड किए हैं, दो टमाटर लिए थे, उनको काट के उनके पीस करके मैंने यहाँ पर उनको फ्राई होने छोड़ दिया है कढ़ाई में। और यहाँ पर मैंने आप सूखे मसाले ऐड कर दिए, जो भी आप मसाले खाते हो वो ऐड कर लीजिए। और आप देखिए यहाँ पर मैंने थोड़ा सा पानी भी डाला है ताकि मसाले अच्छे से पक जाए, जले नहीं, इसलिए मैंने यहाँ पर पानी ऐड किया है। आप चाहो तो डाल सकते हैं या फिर नहीं भी डालो तो भी चलेगा। फिर भी हमारी गोभी की सब्ज़ी बहुत ही अच्छी पकने वाली है। जो गोभी खाना पसंद नहीं करते वो भी इस तरीके से बनाएंगे तो बहुत अच्छी लगेगी। तो आप ज़रूर बनाइए और हमें कमेंट बॉक्स में आके बताइए कि आपकी सब्ज़ी अच्छी बनी या फिर जल गई।
तो फिर हम यहाँ पर है ना गोभी को अच्छे धो धा के साफ़ करके पानी में भिगो लेते हैं। मैंने आधी गोभी तो इस कटोरे में ही धो के रखी है और हम इनको धीरे धीरे करके मैं कढ़ाई में डाल रही हूँ। थोड़ी देर इनको थोड़ा चलाइए और फिर जो एक्स्ट्रा गोभी और रखी है धो के वो भी हम इसमें डालेंगे। आप चाहे तो एक साथ एक ही बर्तन में धो सकते हैं, मैंने अलग अलग बर्तन में इनको लेके धोया है। तो देखिए हमारी गोभी की सब्ज़ी कितनी अच्छी लग रही है, पक गई है। पकने में इसको अभी पकी नहीं है, अभी आठ से दस मिनट इसको कम आंच में पकाना है, ज़्यादा तेज़ आंच में नहीं पकाना है, नहीं तो ये पकेगी कम, जल्द जल्दी आएगी। इसको कम ही आंच पे पकाना है, आप गैस की फ्लेम को डिम कर दीजिए, जब तक आप दूसरा काम कर लीजिए। तो मैंने यहाँ पर थोड़ा सा पानी भी ऐड कर दिया है ताकि हमारी गोभी चुड़ जाए, पक जाए। और फिर इसमें मैं तीन से चार चम्मच आपके घर में दही हो तो ज़रूर ऐड करिए, इससे ही असली स्वाद आएगा। यही हमारा आखिरी का ट्रिक है जो कि आपको अप्लाई करना दही इसमें ज़रूर ऐड करना, दही से इसमें खट्टा खट्टा स्वाद आ जाएगा और आपकी गोभी बहुत अच्छी, बिल्कुल halwai Jaisi Gopi लगेगी। जिसे शादी ब्याह में बनाई जाती है, बिल्कुल वैसे के वैसे ही लगेगी। तो आप बिल्कुल ट्राई कीजिए और खा के देखिए, यहाँ पर कटोरी में देखिए, देखने में इतनी सुंदर लग रही है तो।